Hi guys, good evening and welcome to India Studies platform. Cloze test आज हम लोग फिर से एक बार प्रैक्टिस कर रहे हैं। Cloze Test बहुत ज़रूरी है सारे एग्जाम्स के लिए, ये सबको पता है। बस इसको बहुत अच्छे से तैयार कैसे करें ताकि एग्जाम में फुल मार्क्स पा लें, उसके लिए हम लोग कर रहे हैं ये सेशंस। ये सेशंस Cloze Test के सब में हम लोग डेली लगातार अलग-अलग पैटर्न के Cloze Test के साथ हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और ये प्रैक्टिस ही आपको आगे ले जाएगी। जब आप स्कोर पे आएंगे ना तो आपको बहुत मदद मिलेगी अगर आप लगातार Cloze Test करेंगे। इसलिए हम लोग कर रहे हैं लगातार Cloze Test। आज हमारा ये थर्ड सेशन है Cloze Test का। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ पुराने Cloze Test भी चेक कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बस एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि जिस तरीके से Cloze Test आपका प्रॉब्लम है, इसी तरीके से वोकैब भी आपका प्रॉब्लम होगा बहुत सारे लोगों का। तो वोकैबुलरी को, Cloze Test को, कॉम्प्रिहेंशन को, ग्रामर को, थ्री इन वन जो हमारा कॉम्बिनेशन वाला बैच है, सारथी बैच, इससे आप पूरा क्योर कर सकते हैं। इसमें आपको पूरा कॉम्प्रिहेंशन, पूरा Cloze Test, parajumble, passage, vocabulary, synonym, antonym सब कुछ और ग्रामर, सब कुछ बहुत ऑर्गेनाइज मैनर में एकदम सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ाया जाएगा। बहुत सारी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। जिस तरीके से हम यहाँ Cloze Test करते हैं बिल्कुल उसी तरीके से पूरी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। दस हज़ार तक के क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पर कर लेंगे। दस हज़ार तक क्वेश्चन मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस की आप यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे और वो लेटेस्ट क्वेश्चंस होंगे सारे, जो लेटेस्ट एग्जाम्स में आए हुए हैं वो उससे प्रैक्टिस करेंगे। तो बहुत अच्छा होगा प्रैक्टिस के लिए ये सेशन। अगर आप पूरी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, अगर दो हज़ार चौबीस में सफलता पाना चाहते हैं तो ये बैच आपके लिए है। India Studies ऐप पर मिलेगा, सारथी बैच इसका नाम है। कुछ दिन हुए हैं अभी स्टार्ट हुए हुए। प्राइस इलेवन नाइन नाइन है, कुछ डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। डिस्काउंट बाय करने से पहले चेक कर लें। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, परेशानी आती है तो टीम का नंबर यहाँ पे होता है, आप टीम से एक बार बात करके कंफर्म करके फिर ही बैच खरीदें, ठीक है। आइए अब शुरू करते हैं Cloze Test। यहाँ पर ये देखो कितना छोटा Cloze Test है, बहुत छोटा Cloze Test है, बहुत जल्दी हो सकता है ये। देखो कैसे करना है, पढ़ना आप इसको। A massive fire in Chennai destroyed one eighty four cars. एक बहुत बड़ी आग, मैसिव, ह्यूज, बिग, लार्ज, तो एक बहुत बड़ी आग लग गई चेन्नई में जिसने डिस्ट्रॉय कर दिया, जिसने डिस्ट्रॉय कर दिया। क्या डिस्ट्रॉय कर दिया? Eight, one hundred and eighty four cars को डिस्ट्रॉयड कर दिया। तो ये हमारा सब्जेक्ट है, ये प्रेपोजिशन, ये उसका ऑब्जेक्ट, ये वर्ब है, राइट। सब्जेक्ट का वर्ब डिस्ट्रॉय कर दिया वन हंड्रेड एंड एटी फोर cars, इसलिए दोबारा वर्ब नहीं आएगा। तो अगर आप में से किसी ने सोचा होगा कि यहाँ पर बिलोंग्ड लगा दें तो गलत है, राइट। यहाँ पर वर्ब बिलोंगिंग लगा दें तो भी गलत है, क्योंकि वर्ब आ रहा है, वर्ब चाहिए नहीं, वर्ब यहाँ पर ऑलरेडी आ चुका है, है ना। वन हंड्रेड एंड एटी फोर cars किसकी थी?
बिलोंग्स बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ और वर्ब आ चुका है तो वर्ब नहीं। Belonging, which were belonging to a private cab aggregator. Aggregator माने कलेक्ट करने वाला, एग्रीगेट यानी टोटल होता है, जिसके पास बहुत सारी कार्स थी, उसकी 184 कार्स में आग लग गई चेन्नई में, बहुत बड़ी आग लगी जिसने सबको जला दिया। Belonging to a private cab aggregator. पहला क्वेश्चन यहाँ पे ग्रामर से। दूसरा, to a private cab aggregator, dash blaze is suspected to have been triggered. Blaze यानी आग की एक लपट उठ गई, ऐसा माना जा रहा है, सस्पेक्टेड ऐसा डाउट किया जा रहा है कि हैव बीन ट्रिगर्ड, ट्रिगर्ड हो गई, उठ गई अचानक से। वैसे गन को ट्रिगर किया जाता है तो ट्रिगर यानी, अ, गन चलाना है ना, और अगर आप किसी काम को, किसी, अ, अ, काम को अगर आप ट्रिगर कर देते तो उसको आप शुरू कर देते, तो लॉन्च के लिए, इनिशिएट के लिए यूज किया जाता है। यहाँ पर आग में ट्रिगर हो गई तो आग जो है वो प्रवोक हो गई, भड़क गई है ना, एकदम से आग लग गई। कैसे? हैव बीन डैश ब्लेज। अब ब्लेज हमारा सब्जेक्ट है, सिंगुलर है, सबसे पहले सम काट दो, one blaze, two blaze, blazes नहीं होता है, आग की लपटें, ब्लेज ही बोला जाता है, तो वन टू नहीं आएगा। आ क्यों बोलेंगे या द क्यों बोलेंगे? अ भी नहीं आएगा जब वन नहीं आएगा तो द ब्लेज, क्योंकि आग लग गई तो आग की जो लपट थी ना उसके लिए, जो ला-, लग चुकी आग, तो उस पर्टिकुलर ब्लेज की हम बात कर रहे हैं, इसलिए the blaze is suspected to have been triggered dash. अब एक ब्लेज जो है, एक आग की, की लपट है, वो ट्रिगर्ड हो गई, भड़क गई। कैसे? टॉल ड्राइड ग्रास, सूखी लंबी, मतलब बड़ी बड़ी घासें, घास होगी उगी हुई सूखी घास, उसने फायर फ्लेम पकड़ लिया, ठीक है। अ डिस्कार्टेड डैश सिगरेट बट, एक, एक फेंके हुए सिगरेट का जो बट होता है ना, सिगरेट का जो नीचे वाला हिस्सा होता है, तो जलता रहता है जब वो फेंका जाता है, राइट। तो इस, इसके कारण आग पकड़ ली गई, राइट। तो, अ, triggered off, triggered off tall dried grass until, जब तक कि नहीं होता है, जब तक कि टॉल ड्राई ग्रास ने आग नहीं पकड़ ली किसी सिगरेट से, बाय नहीं, आफ्टर। एक आग भड़क गई कब? जब एक टॉल ड्राइड ग्रास ने फायर फ्लेम पकड़ ली, किससे? अ डिस्कार्डेड सिगरेट बट से, एक फेंके गए सिगरेट बट से, है ना। तो यहाँ पर आएगा after, after a tall dried grass caught fire flame, ठीक है। आगे देखते हैं, डिस्कार्टेड अब डिस्कार्ड डिस्कार्ड किया गया सिगरेट बट, वो सिगरेट बट जो थी वो कैसी थी? वोकैबुलरी का क्वेश्चन है, थोड़ा सा टफ है। वो सिगरेट बट जो थी वो कैसी थी? स्मोकिंग, स्मोकिंग इज स्मोक करना है ना, सिगरेट पीना शायद ही बोलेंगे, तो स्मोकिंग गलत हो जाएगा। फायरिंग यानी जलाना, आग लगी हुई सिगरेट। लाइटिंग यानी जलाना होता है, है ना, रोशन, रोशन, लाइटिंग यानी रोशनी, रोशन हुई हुई सिगरेट, नो। स्मोल्डरिंग, स्मोल्डरिंग माने क्या हुआ? जलता हुआ, जलती हुई सिगरेट बट किसी ने वहां पर फेंक दी थी, डिस्कार्ड कर दी थी, उसी से वो आग एक घास में लगी और उसी घास ने ट्रिगर्ड किया, है ना, प्रवोक किया ब्लेज को, और जिससे ये सारी की सारी कार्स जल गई। देख रहे हो connection? This this how it happened. Now the last one, said a rescue, ऐसा किसने कहा? ऐसा कहा रेस्क्यू सर्विसेज डैश ने। रेस्क्यू सर्विस वाले जो आए थे लोग, रेस्क्यू मतलब बचाव कर्मी है ना, तो बचाव करने वाले जो लोग आए थे उनमें से किसी ने ऐसा कहा। तो rescue services special, rescue services official, rescue services victim या कल्प्रिट। कल्प्रिट जो इस काम के लिए जिसने मतलब आग लगाई वो कल्प्रिट हो गया, अपराधी। विक्टिम तो पीड़ित होता है, ये डिफरेंस होता है, ये पीड़ित और ये अपराधी, राइट। स्पेशल या ऑफिशियल, तो किसने बताया? विक्टिम ने बताया। अब यहाँ पर रेस्क्यू सर्विसेज लिखा हुआ है, सर्विसेज के कारण यहाँ पर विक्टिम या कल्प्रिट नहीं हो सकता। जो रेस्क्यू करने वाले टीम से थे ना वो लोग, तो स्पेशल नहीं, ऑफिशियल। ऑफिशियल क्या होता है? अधिकारी होते हैं, ऑफिसर्स को ही बोला जाता है, इसलिए राइट आंसर ये होगा। तो फाइव क्वेश्चंस, ये वो कैप पे बेस्ड था, ये भी वो कैप पे बेस्ड था। ये देखो प्रेपोजिशन ये है, हाँ इसको डिटर्मिनर का क्वेश्चन है, ये एडजेक्टिव का क्वेश्चन और ये वर्ब का क्वेश्चन। तो तीन क्वेश्चन ग्रामर के, दो क्वेश्चन वोकैबुलरी के, टोटल मिला के फाइव क्वेश्चन हुए। छोटा सा पैसेज है, है ना, छोटा सा पैसेज है। तो यहाँ पर पहला पैसेज हमारा खत्म होता है और पहला खत्म होते ही आपको मुझे बताना है फाइव में से इसमें आपने कितना किया, टोटल स्कोर आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, राइट। अभी चल रहे हैं आगे दूसरा cloze Test में, ठीक है। दूसरा cloze Test आ गया अभी, यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा दिखाई दे रहा है, थोड़ा ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, पर वही पढ़ना कैसे है, वेल प्रैक्टिस करते जाओ, बढ़ते जाओ, आगे नहीं, आगे आगे का पूरा एक साथ में नहीं पढ़ना है। द एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव यानी एक्सपैंड हुआ हुआ, बढ़ा हुआ, बहुत दूर दूर तक, dash stretched as far as the eye could see, its vastness seeming endless, endless किसी चीज की बात हो रही है। द एक्सपेंसिव बहुत बड़ा, एक्सपैंड हो, एक्सपेंडेड बहुत बड़ा, डैश फैला हुआ था, स्ट्रेच्ड हुआ हुआ था, फैला हुआ था, एज फार उतनी दूर तक जितनी की आईज देख सकती थी, फैला हुआ था। क्या फैला हुआ होगा? सी फैला हुआ हो सकता है, डेजर्ट फैला हुआ हो सकता है, डेजर्ट यानी रेगिस्तान, समुद्र, या कोई पार्क या कोई लैंडस्केप।
ठीक है, अब आगे चलते हैं। इट्स वास्टनेस सीमिंग एंडलेस, उसका वास्टनेस जो था दूर दूर तक, गहराई जो थी वो लग रहा था कि खत्म ही नहीं होगा कभी। आगे देखते हैं, majestic mountains towered in the distance, थोड़े दूरी पर मेजेस्टिक माउंटेन्स, बड़े बड़े, मेजेस्टिक यानी बहुत ही रॉयल दिखने वाले बड़े बड़े माउंटेन्स भी दिखाई दे रहे थे, लंबे लंबे उसके ऊपर थे ना, टॉवर्ड लगे हुए थे। तो सी के ऊपर, डेजर्ट के ऊपर, पार्क के ऊपर या लैंडस्केप, थोड़ा सा पार्क नहीं हो सकता, बाकी सब हो सकता है। अभी यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है, तो सीन है आपको दिखाई दे रहा है, राइट। अब देखो आगे, लैंडस्केप हो सकता है शायद, क्योंकि दूर दूर तक आपको ज़मीन दिख रही है जो ख़त्म नहीं होगी, ऐसा हो सकता है, पर ऐसा समुद्र और डेजर्ट के लिए भी हो सकता है। आगे देखते हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे पहाड़ भी है, डेजर्ट में पहाड़ पेड़ ये सब नहीं होता। आगे देखो क्या है, अ जेंटल ब्रीज, हवा चल रही थी। अच्छा एक मिनट, ये लाइन रह गई। Towered in the distance their peaks, अब माउंटेन्स थे, उनकी जो पीक्स थी, टॉप उनका जो था वो स्प्रेड हुआ हुआ था, कवर्ड हुआ था, फिल किया गया था या पाइल यानी कलेक्टेड था by a thin layer of snow. बर्फ की एक पतली सी चादर से उनका जो टॉप था, पीक था, वो ढका हुआ था ना, बर्फ से ढका हुआ होता है, इसलिए covered with a snow, with a thin layer of snow, covered with snow. तो यहाँ पर तो कवर्ड आएगा कि माउंटेन्स थे, उनका जो ऊपर का टॉप था वो पूरा ढका हुआ था स्नो से। नेक्स्ट, अ जेंटल ब्रीज, एक ठंडी हवा है ना, जेंटल मतलब बहुत क्वाइट, जेंटल ब्रीज के साथ वो नहीं लगता है, कोल्ड नहीं लगता है, क्योंकि ब्रीज का मतलब ही ठंडी हवा, तो बहुत मध्यम मध्यम सी हवा चल रही थी। विस्पर, विस्पर यानी कान में फुसफुसाना होता है, तो आवाज आ रही थी उसकी। Through the dash trees, trees भी थी वहां पर, पेड़ थे, है ना, प्रेज पेड़ थे, तो रेगिस्तान नहीं होगा, है ना, वहां पे डेजर्ट जो था फर्स्ट वाले में वो नहीं होगा। विदर्ड सूखा हुआ, राइट। श्रिंकिंग यानी सिकड़ा हुआ, एकदम खत्म हुआ हुआ। श्रिवल्ड यानी विदर्ड ही होता है, दोनों का मतलब सेम होता है, मुरझाया हुआ, है ना, दोनों का मतलब क्या होता है, ड्राइड, एकदम सूखा हुआ, मुरझाया हुआ पेड़, या फिर lustrous trees rustling their vibrant leaves. Vibrant मतलब क्या होता है, अगर एक पर्सन वाइब्रेंट है तो बहुत ही लाइवली, एनर्जेटिक, उत्साही है ना, वाइवेशियस है पर्सन। और अगर लीव्स वाइब्रेंट है इसका मतलब शाइनी है, है ना, लाइवली है, फुल ऑफ लाइफ है। तो फुल ऑफ लाइफ है, इसलिए सूखा हुआ, सूखा हुआ, सूखा हुआ नहीं होगा। लस्ट्रियस है ना, एकदम लश ग्रीन ट्रीज थे वहां पर, तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि वहां पहले वाले में रेगिस्तान नहीं है, राइट। तो ये भी हो गया लस्ट्रस। तीन हमें ये सेकंड और थर्ड मिल गया है, फर्स्ट अभी हमारा बाकी है। आगे चलेंगे।
The air dash the sweet fragrance of flowers. हवा में ना अच्छी अच्छी सी खुशबू आ रही थी फ्लावर्स की, जो कि फिल कर रही थी पूरे सराउंडिंग्स को विद अ डिलाइटफुल अरोमा। पूरे सराउंडिंग्स में खुशबू भरी हुई थी, है ना। तो ये बोल रहा है कि एयर जो था वो डैश कर रही थी फ्रेग्रेंस को। तो एयर फ्रेग्रेंस को क्या करती है? पुश करती है, धक्का देती है, थ्रो करती है, फेंकती है, फ्लंग करती है यानी फ्लाई से बन गया है, या फिर कैरी। तो हवा क्या कर रही थी? अपने साथ लेके जा रही थी खुशबू, है ना, हवा में फैल जाती है ना खुशबू, तो उसी तरीके से the air carried the sweet fragrance of the flowers filling the surroundings with a delightful aroma. यहाँ तक हो गया। आगे, as the sun began to set, जैसे ही सूरज ढलने वाला था, the sky transformed into a radiant canvas. Sky जो है वो बिल्कुल कैनवस में परिवर्तित हो गया, एकदम चेंज हो गया। सूरज जब ढलने वाला है तो आसमान बिल्कुल येलो येलो ऑरेंजिश हो जाता है ना, वैसा हो गया। रेडिएंट रेड कलर का एकदम शाइनी कैनवस बन गया। पेंटेड विद डैश, जिसको कि पेंट किया गया था, किससे? Dash of orange pink and gold, तीन कलर्स आ गए, orange pink and gold colour से वो बिल्कुल फिल हो गया था। तो टिन्स, यानी टिन्स क्या होते हैं? बॉक्सेस बड़े बड़े टीन होता है ना, उसको बोला जाता है। Sheets of colours, brushes of colours या ह्यूज ऑफ कलर्स, क्या होगा? Hues of orange pink and gold, brushes of orange pink and gold. तो ह्यूज क्या होता है? ह्यूज का सिनोनिम होता है कलर्स, कलर्स। तो जो आसमान था वो बिल्कुल एक कैनवस बन गया था, बहुत खूबसूरत सा, जिसमें कलर्स भर गए थे ऑरेंज पिंक एंड गोल्ड, जब सनसेट होने वाला था। तो ऐसा सनसेट कहाँ होता है? पानी में नहीं, पानी के आसपास नहीं, क्योंकि ब्लूइश वहां पर कलर्स आ जाते हैं, तो वहां वाटर भी नहीं होगा, डेजर्ट भी नहीं होगा। और एक और ऑप्शन था ना, हम्म, वाटर डेजर्ट नहीं होगा, पार्क हम ऑलरेडी काट चुके थे, so it is a landscape. बहुत अच्छा बड़ा सा लैंडस्केप है, दूर दूर माउंटेन्स है, माउंटेन्स में बर्फ जमी हुई है, पेड़ है एकदम शाइनी से, सूरज ढलने वाला है, आसमान ऑरेंजेस हो रहा है, ये सब कुछ, ठीक है। तो लैंडस्केप है। हम्म, अब लास्ट वाला पेंटेड विद कलर्स, एकदम कलर्स से पेंट हो गया था। कौन से colours? Of orange pink and gold colours is the right answer, ठीक है। तो ये थोड़ा सा, थोड़ा सा टफ था। अब ये बिल्कुल वोकैब पे, ये देखो vocab, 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 vocab and vocab, पूरा वोकैब पे, बिल्कुल ग्रामर नहीं। जहां ग्रामर नहीं आती है वहां थोड़ा सा ये टफ हो जाता है, ग्रामर से थोड़ा इजी कंपैरेटिवली हो जाता है। तो दोनों हो रहा है यहाँ पर, ग्रामर प्लस पहले वाले में ग्रामर प्लस वोकैब था, यहाँ पूरा वोकैब है। तो ये हमारा सेकंड वाला यहाँ पे पूरा होता है। अब चलेंगे हम थर्ड वाले पे। पहले सेकंड में से मार्क्स जरूर बताइएगा कि सेकंड में आपने फाइव में से कितना पाया, ठीक है। अब चलेंगे थर्ड पे, टोटल आप बता दीजिएगा लास्ट में।
Third one, the last mammoths. Mammoths क्या होते हैं? एलिफेंट्स जो होते हैं ना, उन्हीं के जो बहुत बड़े, पहले और बड़े होते थे एलिफेंट्स, उन्हें मेमोथ्स कहा जाता था। तो ये कह रहे हैं आखिरी जो मेमोथ्स थे वो were very large elephant like animals, जो बिल्कुल एलिफेंट की तरह बहुत बड़े एनिमल्स हुआ करते थे। They lived as recently as 4000 years ago, 4000 years पहले ही वो यहाँ पर रहते थे, 4000 साल पहले कुछ रहते थे वो यहाँ पे। Dash their well preserved bodies can be dash frozen in the tundra of Siberia. Siberia के टुंड्रा में उनकी बॉडीज भी वेल प्रिजर्व देखी जा सकती कि भाई आखिरी जो मैमोथ्स थे वो 4000 साल पहले यहाँ पर रहते थे। ये जो डॉट है ना, ये डॉट नहीं है एक्चुअली, ये इसका डॉट डॉट है, ठीक है, फुल स्टॉप नहीं है क्योंकि यहाँ पर कंजंक्शन आ रहा है, राइट, और कंजंक्शन कब आता है? दो सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए, इसलिए वो फुल स्टॉप नहीं है। तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन हो रही है ऐड। देखो पिछली लास्ट मैमोथ्स जो थे वो, वो यहाँ, वो यहाँ रहे हैं, 4000 साल पहले रहते थे। उनका वेल प्रिजर्व्ड बॉडीज को, अ, डैश किया जा सकता है यहाँ पर साइबेरिया में, उनकी वेल प्रिजर्व्ड बॉडी। तो यहाँ पर मेमोथ के बारे में बात हो रही है कि मेमोथ जो है वो 4000 साल पहले यहाँ रहते थे और उनकी बॉडी, तो यहाँ पर और आ रहा है, और इसलिए नहीं बनेगा, क्योंकि भी नहीं बनेगा, और बट भी, बट विरोधाभास जताता है, तो यहाँ विरोध नहीं हो रहा है, रिजल्ट कॉज नहीं बताया जा रहा है। सो किस लिए आता है? रिजल्ट बताने के लिए। I was not well so I did not attend the meeting, so है ना, रिजल्ट बताने, मैं वेल नहीं थी इसलिए मैंने मीटिंग अटेंड नहीं किया। Because कॉज बताता है, कॉज कारण बताता है। I did not attend the meeting because I was not well, मैंने मीटिंग अटेंड नहीं की क्योंकि मैं वेल नहीं थी, जस्ट ऑपोजिट, राइट। बट विरोधाभास जताता है कि ऐसा हुआ लेकिन ऐसा तो हुआ ही नहीं, राइट। तो ऐसा विरोध भी नहीं है कि वो यहाँ रहते थे 4000 पहले और उनकी बॉडी को भी अभी भी देखा जा सकता है, तो एंड आएगा। इंफॉर्मेशन ऐड करने के लिए एंड का यूज करते हैं। सेकंड पे चलेंगे, dash frozen in the tundra of Siberia, उनकी बॉडीज को डैश किया जा सकता है साइबेरिया में ना, उनकी बॉडीज को क्या करेंगे? अनअर्दन, अनअर्दित यानी अनकवर्ड, खोदा गया, निकाला गया, अनकवर्ड और अनकवर्ड दोनों यहाँ पर है, तो ये दोनों सेम है इसलिए दोनों नहीं होंगे। एलिमिनेशन यहाँ पे काम कर रहा है, शुरुआत में कर रहा है। थर्ड है फाउंड और फोर्थ है गॉट। फाउंड यानी पाया और गॉट यानी भी पाया होता है, पर फाउंड क्या होता है? ढूंढा जा सकता है, और गॉट यानी पाया कि भी आपको मिल सकता है। अभी क्या आप देखो कि 4000 ईयर्स अगो और उनकी जो वेल प्रिजर्व बॉडी है कैन बी Can be unearthed, can be uncovered, खुलासा हो गया ये तो, है ना, तो कैन बी फाउंड, उनको आप देख सकते हो कहाँ पर, यहाँ जाके, राइट। गॉट नहीं, गॉट माने आपको मिल जाएगा वो, not that you can find it there, है ना, ऐसे है कि रखा हुआ है you can find it there, वहाँ रखा हुआ है you can find it there, तो उस तरीके से found. Next one, because dash bodies were so well protected, क्योंकि उनकी बॉडी बहुत अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट की गई थी। बिकॉज किसकी body, we are talking about mammoths, है ना, तो ये प्लूरल है। देम ऑपोजिट, ये क्या होता है ऑब्जेक्टिव केस, ये होता है पोजेसिव केस, ठीक है, ये होता है सिंगुलर और दे होता है प्लूरल। ये दोनों ही सब्जेक्ट है, दोनों सब्जेक्टिव केस है, ये भी और ये भी, दोनों सब्जेक्टिव केस है, ठीक है, तो दोनों आ सकता है। अब हम बात किसकी कर रहे हैं, हम मेमोथ्स की बात कर रहे हैं जो कि प्लूरल है। मेमोथ्स प्लूरल होते हैं इसलिए यहाँ पर ये नहीं आएगा, ये ऑब्जेक्टिव है, ये ऑब्जेक्टिव है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट आएगा, बिकॉज कंजंक्शन सब्जेक्ट आएगा, क्योंकि उनकी बॉडीज बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट की गई थी फ्रॉम डिके, सड़ने से उनकी बॉडीज को बचाया गया था। डैश द परमाफ्रॉस्ट, परमाफ्रॉस्ट में रख के, है ना, किसमें रख के, परमाफ्रॉस्ट में रख के। Their genetic material remained intact, उनकी जेनेटिक मटेरियल जो है वो वैसी की वैसे बिल्कुल अनटच्ड रही, उसमें कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं आई। तो किसमें रखा गया, परमाफ्रॉस्ट में, इसलिए इन परमाफ्रॉस्ट, है ना, medication process. And the last one, five, dash at Harvard University are researching, dash जो है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में वो रिसर्च कर रहे हैं ways to bring the mammoth back to life, कि उनको वापस जीवन दान दिया जाए, जीवन में लाया जाए, कैसे लाया जाए उसके लिए वो रिसर्च कर रहे हैं। तो रिसर्च कर रहे हैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, कौन कर रहे होंगे ये बोला गया, इंजीनियर्स, इन्वेस्टिगेटर्स, ये स्पाई, पुलिस, ये हो सकता है, है ना, इन्वेस्टिगेट केस को किया जाता है, साइंटिस्ट और डॉक्टर्स। डॉक्टर्स रिसर्च तो करते हैं पर डॉक्टर्स मेडिकल से एसोसिएटेड होते हैं, जो बिल्कुल पूरी तरीके से रिसर्च में घुसे होते हैं वो कौन होते हैं, साइंटिस्ट। तो यहाँ पर क्या आएगा, साइंटिस्ट। ये इजी क्वेश्चन है, है ना, तो ये मेरे ख्याल से पैसेज इजीली फिर से एक बार और हो गया होगा। थर्ड पैसेज, पैसेज नंबर थर्ड यहाँ पर कंप्लीट होता है। फाइव में से यहाँ कितने आए ये बताइएगा। हर Cloze Test में आपने कितना स्कोर किया, ये इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि Cloze Test वेरी कर रहा है, कुछ इजी कुछ टफ, हमेशा ऐसे ही चलता रहेगा, तो ये आपका आना चाहिए, राइट। चलिए आप चलेंगे Cloze Test नंबर फोर की तरफ। लैंग्वेज देखो, चलिए रेडविंग हैड रेड, रेडविंग ने पढ़ा है, है ना, क्या पढ़ा होता है रेडविंग ने, that dash that one of his favourite writers, उसके फेवरेट राइटर्स में से एक जो कि ऑन थे अर्नेस्ट हेमिंगवे। यहाँ पर रेडविंग एक नेम है और इस रेडविंग के बारे में बात हो रही है कि रेडविंग पढ़ चुके थे कि उनका जो फेवरेट राइटर है Ernest Hemingway had been asked, उनसे पूछा गया था What was the best dash for a novelist, कि नॉवलिस्ट के लिए बेस्ट डैश क्या है। तो वी आर टॉकिंग अबाउट यहाँ कि रेडविंग पढ़ चुके थे कि, पढ़ चुके थे कि सेंटेंस कंप्लीट है, बस यहाँ पर एक क्वालिटी वाला वर्ड चाहिए, और क्योंकि यहाँ पर वर्ब है तो वर्ब की क्वालिटी बताने के लिए सीधे सीधे यहाँ पर एक एडवर्ब चाहिए जो आमतौर पे एल वाई होता है। यहाँ पर एल वाई से एक ही वर्ड है, दैट इज नेग्लिजेंटली, है ना। नेग्लिजेंटली माने केयरलेसली, ठीक है, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए। पर अब ये उन्होंने पढ़ा था केयरलेस तरीके से कहीं पर कि उनके जो राइटर्स हैं, फेवरेट राइटर्स में से एक है हेमिंगवे, होलसम, कंप्लीट, केयरलेस, ये दोनों एडजेक्टिव हो गए। समवेयर उन्होंने पढ़ा था, somewhere, somewhere is adverb of place, adverb of place, कि उन्होंने कहीं पर पढ़ा था, एडवर्ब ऑफ प्लेस, ठीक है। तो ये आ जाएगा यहाँ पर, उन्होंने कहीं पर पढ़ा था, that is the only right answer. और एडवर्ब प्रॉपर है नहीं और ये एडजेक्टिव है। Next one, Ernest Hemingway had been asked, उनसे पूछा गया था what was the best dash for a novelist, किसी भी नॉवलिस्ट के लिए बेस्ट डैश क्या होता है। तो बेस्ट नेचर क्या होता है ये पूछा गया, बेस्ट ट्रेनिंग क्या होता है ये पूछा गया, बेस्ट मेडिकेशन यानी दवाइयाँ, बेस्ट मेडिकेशन क्या होता है कि नॉवलिस्ट बनना है तो कौन कौन सी दवाइयाँ लेनी चाहिए, दो, दो गोली सुबह दो गोली शाम को लो तो मेडिक आप नॉवलिस्ट बन जाओगे, ऐसा तो हो नहीं सकता, तो ये भी गलत है। मेंटेनेंस, मेंटेनेंस में एक तो होता है मेहनताना या फिर आपका रहने के लिए जो भी आपको दिन भर के लिए सपोर्ट सिस्टम चाहिए वो मेंटेनेंस, तो दोनों नहीं होगा। नेचर भी नहीं। ट्रेनिंग, कौन सी ट्रेनिंग चाहिए नॉवलिस्ट बनने के लिए, ये एक आर्ट भी कह सकते हैं पर it is a proper practice, it is a result of proper practice, तो उसके लिए कौन सी ट्रेनिंग लेनी चाहिए ये पूछा था। तो he had sad an happy childhood, an unhappy childhood, क्या कहा, अनहैप्पी चाइल्डहुड चाहिए। तो सबसे बेस्ट ट्रेनिंग क्या है कि चाइल्डहुड कैसा होना चाहिए, नाखुश, एकदम दुख से भरा हुआ बचपन होना चाहिए। आगे चलेंगे, रेडविंग हैड एंजॉयड, रेडविंग ने एंजॉय किया था क्या, a fine time growing up. अब रेडविंग की समस्या, उन्होंने तो कह दिया कि भाई अगर आपको अच्छा नॉवलिस्ट बनना है तो यू शुड हैव अ घटिया चाइल्डहुड, बहुत ही नाखुश रहा, बहुत ही दुख भरा आपका जीवन बचपन होना चाहिए। पर इनकी लाइफ Strategy स्टोरी क्या थी कि इनका जो जीवन था ग्रोन अप कैसे होता, बड़ा फाइन बढ़िया, है ना। अब ये तो इनके लिए क्या हो गया, अपोजिट सा हो गया यहाँ पे। बट ही, लेकिन ही, अब उन्होंने ही क्या किया, वेस्ट किया।
इफ अगर ये सारा कुछ, तो यहाँ पर ये क्वेश्चन उठाते हुए दिखाई दे रहा है कि अगर ये सारा कुछ जो भी है तो उन्होंने वेस्ट किया, वेल्ड किया, वेल्डिंग मशीन होती है वेल्ड करने वाली, जोड़ने वाली, वेल्ड किया। ही वंडर्ड, उन्होंने वंडर किया, आश्चर्य जताया, या उन्होंने वंडर किया। वंडर करना क्या होता है? वॉक एमलेसली, बिना रीजन के वॉक करना here and there. तो उन्होंने क्या किया, बट ही वंडर्ड, उन्होंने एस्टोनिश हो गए, सरप्राइज हो गए, सोच रहे मनी मन सोच रहे, ही वंडर्ड, ही वंडर्ड, सॉरी है ना, वंडर्ड आएगा। इफ दिस होल, क्या ये सारा, if this whole expiation, exasperation, expedition, expectation, चार शब्द उठाए गए हैं डिक्शनरी में से एकदम सोच सोच के, ज्यादा कुछ मिलते जुलते हैं, पर सबसे अच्छी बात वोकैबुलरी में ये सारे वर्ड्स आते हैं। Vocab based question, expectation, hope, उम्मीद, जो आपको किसी से भी नहीं रखनी चाहिए आज के टाइम में। एक्सपेडिशन आपका जर्नी, यात्रा, ट्रेवल है ना। एग्जैस्परेशन आपका एंगर, गुस्सा, रेज है ना, फ्यूरी उसको बोला जाता है। And the next one expiation. Expiation क्या होता है आपका, आ, क्या बोलते हैं, रिपेंटेंस, पछतावा, रिपेंटेंस, पछतावा, तो पछतावा हो गया। अब सारे चारों क्या है, नाउन है, ये तो हो गया। तो बट ही वंडर्ड, पर उन्होंने वंडर किया, if this whole dash was unfolding, ये जो पूरा का पूरा डैश था वो अनफोल्ड कर रहा था, यानी कि ओपन अप कर रहा था, रिवील कर रहा था, खोल रहा था, क्या, मोर लाइक अ नॉवल, ये भी एक नॉवल की तरह था। तो अब ये कह रहे हैं यार मेरी तो लाइफ बड़ी अच्छी रही है, है ना, मेरा ग्रोइंग अप तो बहुत अच्छा हुआ है, मैं तो बहुत अच्छे माहौल में ग्रोन अप हुआ, मेरे बचपन में नाखुशी तो कुछ था ही नहीं, तो बहुत अच्छा फाइन टाइम था। तो अब ये वंडर कर रहे थे कि क्या ये मेरी जो डैश रही है, तो क्या रही है, मेरा पछतावा रहा है, मेरा गुस्सा रहा है, मेरी उम्मीद रही है, या मेरी जर्नी रही है। तो क्योंकि जीवन के बारे में बात करें, जीवन का एक हिस्सा जो बीत चुका है, तो उसके लिए जर्नी वर्ड आ सकता है, बाकी तो कुछ और यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा। तो मेरा जो ये एक्सपेडिशन रहा है, क्या ये if this whole expedition was unfolding, क्या ये अनफोल्ड कर रहा था, खोल रहा था, मोर लाइक अ नॉवल, एक एक और नॉवल खुल रहा था क्या, मतलब ये सोच रहे थे कि उन्होंने कहा नाखुश बचपन होना चाहिए, अब मेरा तो नहीं रहा, क्या ये अलग तरीके का नॉवल बन सकता है? It was the question in his mind. And and would be dash on one person, और क्या ये एक ही पर्सन पर डैश रहेगा? तो ब्लूम्ड ऑन, ब्लूम्ड क्या होता है, फूलों का खिलना, ब्लूमिंग है ना। Based on, depend on, depend के साथ ऑन आता है, बेस्ड के साथ भी ऑन आता है, तो प्रेपोजिशन बेस्ड ही क्वेश्चन हो जाएगा। ब्लेस्ड बाय होता है ना, ब्लेस्ड बाय या ब्लेस्ड विद होता है, blessed with a daughter, girl child, ऐसे करके। ब्लेम्ड फॉर होता है, राइट, आपको रिस्पॉन्सिबल ठहराया जा रहा है, ब्लेम ठहराया जा रहा है, आंसरेबल ठहराया जा रहा है, जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, तो blessed by, blessed with, based on.
तो और क्या ये बेस्ड होगा एक ही पर्सन पर, एक ही कैरेक्टर पर, एक ही गाय जो पूरा इंचार्ज होगा, दैट इज हिम, वो खुद ही होगा। तो ये ऐसा सोच रहे थे कि भाई मेरी जिंदगी तो बिल्कुल अलग चली, तो क्या मेरी जिंदगी एक अलग तरीके का नॉवल लिख देगी, क्या मेरी यात्रा ऐसी होगी? गॉट इट? तो here we have finished another cloze test. एक और cloze Test यहाँ पे खत्म होता है जिसमें आपके कितने मार्क्स आए ये आपको कैलकुलेट करने हैं। देखिएगा, vocabulary based, vocabulary based, vocabulary based, and the first one also vocabulary based. पूरा वोकैब बेस्ड शुरू से लेकर अंत तक था। और ये जो वोकैब बेस्ड cloze Test होते हैं यही बहुत ज़्यादा आते हैं, मैंने बताया आपको, हमेशा बताती हूँ। वोकैब बेस्ड यही कंपटीशन को बढ़ाते हैं। तो what all you have to do is आपको वोकैब बेस्ड पे अपनी कमांड करनी है। और कैसे करनी है, हमेशा से कोई भी काम अगर आप ज़्यादा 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 करते हो तो आप उसकी प्रैक्टिस अच्छी कर पाते हो। तो बस आपको बस रोज रोजाना इस तरीके के cloze Test रोज करने हैं। आगे चलेंगे नेक्स्ट पे, अगला पैसेज यहाँ पे आ जाता है जिसमें बात एम्बिशन की हो रही है। लैंग्वेज देख लो एक बार आराम से। Ambition is a vital ingredient for success. सफलता, सक्सेस के लिए, सक्सेस के लिए जो इंग्रेडिएंट है, इंग्रेडिएंट क्या होता है, सामग्री है ना, खाने में क्या क्या डलेगा, इस प्रकार की सब्जी में क्या क्या डलेगा, इंग्रेडिएंट्स क्या होंगे इनके, तो सामग्री जो सफलता के लिए सबसे इंपॉर्टेंट, एक इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है वो क्या है, एम्बिशन। आपके अंदर चाहत होनी चाहिए, चाह होनी चाहिए, डिजायर होनी चाहिए, अंदर से इच्छा तो होनी चाहिए, that is ambition. Without ambition, ambition के बिना, टू पुश अस, कौन सा एम्बिशन, हमें पुश करने का ambition, we will not be, हम नहीं हो पाएँगे क्योरेबल, केपेबल, ड्यूरेबल, एबल, हम इनमें से एक नहीं हो पाएँगे अगर हमारे अंदर एम्बिशन नहीं है, अपने आप को पुश करने की, आगे बढ़ाने की, खुद को धकेलने की अगर हमारे अंदर एम्बिशन नहीं है तो हम इनमें से एक नहीं हो पाएँगे। Of great achievements, great achievements, बड़ी बड़ी उपलब्धियों के हम डैश नहीं हो पाएँगे। तो उपलब्धियों के क्या, क्योरेबल, क्योरेबल क्या होता है, हील एबल, एक ऐसी बीमारी जो समय रहते क्योर हो जाए, यानी इलाज के लायक है तो वो क्योरेबल है। कोई चीज अगर ड्यूरेबल है, है ना, तो वो लंबा स्ट्रॉन्ग चलने वाली है, लॉन्ग लास्टिंग है, मजबूत है। अगर कोई व्यक्ति एबल है तो वो किसी चीज के योग्य है, और अगर कोई व्यक्ति केपेबल है तो वो भी एबल है। पर एबल के साथ टू आता है और केपेबल के साथ ऑफ आता है। बस यही बात आपको ध्यान रखनी है कि केपेबल जो होता है वो अपने साथ फिक्स प्रेपोजिशन के रूप में केपेबल अपने साथ फिक्स प्रेपोजिशन के रूप में ऑफ लेता है। केपेबल ऑफ डूइंग समथिंग होता है, तो capable of great achievements noun था इसलिए ग्रेट अचीवमेंट, तो आप केपेबल हो पाएंगे ग्रेट अचीवमेंट के। तो ambition is a vital ingredient for success. Without ambition to push us we will not be capable of, हम योग्य नहीं बन पाएंगे किसके, ग्रेट अचीवमेंट्स के, पा ही नहीं पाएंगे, योग्य नहीं बन पाएंगे उन उपलब्धियों के। चलिए आगे, वी ऑल नीड, हम सबको क्या चाहिए, we all need that special something, वो कुछ स्पेशल सा हमें चाहिए। कहाँ चाहिए, डैश आरसेल्व्स, हम सबके इन अंदर चाहिए, विद इन अंदर ही अंदर चाहिए, अंदर ही अंदर होना चाहिए, विद यानी साथ, विदाउट यानी के बिना। तो ये प्रेपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन है, प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है। तो दैट स्पेशल समथिंग हमारे अंदर हमें होना चाहिए, अंदर ही अंदर होना चाहिए, ठीक है। तो अंदर तक, विद इन आर सेल्फ, अपने अंदर ही होना चाहिए, है ना। इन क्या होता है, मोशनलेस, रूम में हो, यहाँ पर हो, वहां पर हो, उस तरीके से। तो विद इन आर सेल्फ, हमारे अंदर ही अंदर वो स्पेशल चीज होनी चाहिए, टू गिव अस, जो हमें दे, देने वाला क्या होना चाहिए, द पिल पावर, जो हमें वो इच्छा शक्ति दे, हमें वो इच्छा शक्ति देने वाला हमारे अंदर अंदर ही होना चाहिए, वो ambition. To reach a higher goal, एक ऊपर, एक और ऊपर गोल पे पहुंचने वाले, किससे हायर, देखो ई आर लगा हुआ है यानी कंपैरिजन है, कहाँ कंपैरिजन है, इसके लिए चल रहे हैं नंबर थ्री पर। To give us the will power, जो हमें विल पावर दे, जो हमें इच्छा दे, किस लिए, to reach a higher goal, एक हायर गोल पे पहुंचने का हमें विल पावर दे। दैट वी इमेजिन, जो कि हम इमेजिन करते हैं, देन से ज्यादा, देन से सॉरी, देन तो तब होता है, तब है ना, देन तब, उसके बाद, देन एडवर्ब होता है ना, टाइम बताता है, देन वी वेंट आउट, उसने गेट खोला, उसके बाद हम बाहर गए, देन, और ये देन होता है से ज्यादा, कंपैरेटिव जहां पर होता है वहां पर ये आता है, ईयर आ रहा है ना कंपैरेटिव, तो higher goal than we imagine ourselves capable dash. तो अब देखो वो स्पेशल हमारे अंदर अंदर होना चाहिए जो हमें देने वाला हो, वो will power to reach a higher goal, कि वो हम उस हा-, उस गोल से और ऊपर पहुंच सके, से ज्यादा ऊपर पहुंच सके जो हमने अपने लिए इमेजिन किया हुआ होता है। ये कब होता है, जब हमारे अंदर एम्बिशन हो। कौन सा वी इमेजिन आवर सेल्फ, जिसको हम अपने आप को इमेजिन करते हैं कि हम इस काम को करने योग्य हैं, तो उससे ज्यादा हायर गोल हमें कौन देता है, इमेजिन, ये एम्बिशन। तो केपेबल, केपेबल के बाद के लिए आना है यहाँ पर, तो we imagine our self capable dash. अब केपेबल के लिए फिर से एक और प्रेपोजिशन बेस्ड क्वेश्चन आ गया।
ठीक है, क्या आएगा? ग्रामर का क्वेश्चन है, ये पूरा ग्रामर बेस्ड है। केपेबल अपने साथ क्या लेता है? यहाँ पर हमने केपेबल फिल किया था, केपेबल ऑफ डूइंग समथिंग, तो केपेबल अपने साथ ऑफ लेता, फिक्स होता है, जो कि ये वाला नहीं होता है, ये नहीं होगा, ये रहा capable of is the right answer. Yet फिर भी, फिर भी ambition dash money and fire, पैसे और आग, dash ambition is a good servant. Ambition एक गुड सर्वेंट है बट अ बैड मास्टर, लेकिन एक बैड मास्टर है, मतलब अच्छा सर्वेंट है। अगर आप उसको सर्वेंट बना के रखोगे तो अच्छा आपका सारा काम करवा देगा, लेकिन उसको आपने मालिक बना दिया, वो अगर आपको चला रहा है तो वो बहुत खराब है, फिर वो आपको चलाएगा, जैसा वो चाहता है वैसा आपको करना पड़ेगा। तो एम्बिशन एक ख-, अच्छा सर्वेंट पर एक खराब मास्टर है। तो अब मनी का यहाँ कौन, सच, सच मतलब ऐसा है ना, एडजेक्टिव होता है, एज के रूप में, क्योंकि आगे नाउन है तो प्रेपोजिशन ही रखेंगे यहाँ पर, लाइक जैसे, सिमिलरली के समान, ठीक है, सिमिलरली लाइक होता है, वैसे सिमिलरली के साथ लाइक आता है, तो ये इनकम्प्लीट है। एम्बिशन यहाँ पर क्या आएगा, मनी आ रहा है, नाउन आ रहा है, तो प्रेपोजिशन आएगा, प्रेपोजिशन यहाँ पर एक ही है। Ambition like money and fire, पैसे और आग की तरह, पैसे और आग की तरह एम्बिशन भी खराब मास्टर है। तो एम्बिशन को अगर आपने मास्टर बना लिया, उसके हिसाब से चलोगे तो आपको बहुत काम करना पड़ेगा, है ना। जैसे कि पैसा, पैसे को आप जब तक चलाते हो ठीक है, अगर पैसा आपको चला रहा है तो वो आपको बहुत खराब कर देगा। सेम आग, आप आग लगा रहे हो अपनी मर्जी से लगाओगे, आग अगर मालिक बन गया वो तो कहीं भी आपको जला के भस्म कर देगा। सो इट इज हियर, ठीक है। चलिए, तो एम्बिशन वाला ये वाला पैराग्राफ पूरा ग्रामर बेस्ड था, ये ग्रामर बेस्ड था, ये नंबर दिलाने वाला होता है। ये तो नंबर मतलब ऐसा है, इसमें अगर आपने नंबर नहीं कमाया तो कहाँ कमाया, राइट। तो ग्रामर बेस तो गलत होना नहीं चाहिए। कंपटीशन बढ़ाता कौन है? वोकैब बेस। जहां आपको ज्यादा आता है, कुछ लोगों को कम आता है, तो वहां से कंपटीशन बढ़ता है। इसलिए उसकी प्रैक्टिस करो, पर इसको भूलो मत, है ना, बीच बीच में करते रहो कि आना चाहिए कौन सा प्रेपोजिशन। देखो ऐसे वाले क्वेश्चन है ना, यहाँ भी प्रेपोजिशन, यहाँ भी प्रेपोजिशन था, ठीक है। वो बेस्ड ऑन अभी पिछले वाले में था, ये खुद प्रेपोजिशन का क्वेश्चन है, तो बहुत अच्छे से। अब ये हायर था तो हमें ध्यान का, ये सब छोटी छोटी चीजें, ये याद बहुत, ये आती सबको है, याद किसको रहती है? जो प्रैक्टिस करता है, ठीक है। इसलिए याद रखना इसको जरूरी है। चलिए अगले वाले पे चल रहे हैं, ये रहा नेक्स्ट।
द डिजिटल साक्षरता अभियान, द डिजिटल साक्षरता अभियान जिसका डी एस ए यहाँ पर है, डी का D I, D S H शायद इसी का जुड़ा हुआ दिशा अभियान है ना, साक्षरता अभियान, दिशा नाम दिया इसको, दिशा इसका एक्रोनिम है, माइंड इट है ना, ध्यान रखिएगा ये एक्रोनिम है। और national digital literacy mission, national literature literacy mission N D L M यहाँ पर लिखा हुआ है। देखो बेटा, जब शॉर्ट फॉर्म को प्रोनाउंस कर सकते हैं, जैसे कि एड्स प्रोनाउंस कर सकते हैं, तो वो एक्रोनिम कहलाता है, ठीक है। और जब हम शॉर्ट फॉर्म को प्रोनाउंस नहीं कर सकते हैं तो वो एब्रीविएशन कहलाता है। एक्रोनिम जिसको आप प्रोनाउंस कर सकते हो, एब्रीविएशन जिसको आप प्रोनाउंस नहीं कर सकते हो, जैसे कि डब्ल्यू एच ओ ऐसे ही लिखा जाता है हमेशा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन एड्स को हम एड्स बोलते हैं, ए आई डी एस, पूरा कैपिटल में ये भी है, पूरा कैपिटल, क्योंकि ये शॉर्ट फॉर्म है। पर शॉर्ट फॉर्म को अगर प्रोनाउंस कर सकते हैं तो वो एक्रोनिम, और नहीं प्रोनाउंस कर सकते हैं तो वो एब्रीविएशन कहलाता है। यहाँ पर दिशा जो है वो एक्रोनिम है, राइट, और एन डी एल एम जो है, एन डी एल एम जो है वो क्या है, ये एब्रीविएशन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, छोटी सी नॉलेज। आगे चलते हैं अब, आइए। द डिजिटल साक्षरता अभियान और national digital literacy mission scheme has been formulated. इनमें से ये जो मिशन, ये जो स्कीम है, दोनों का नाम था, इसलिए और लगा, या तो ये या तो ये, इसलिए सिंगुलर सब्जेक्ट है ना, सिंगुलर वर्ब है, सिंगुलर है। हैज बीन फॉर्मुलेटेड, उसको फॉर्म किया गया, उसको बनाया गया, किस लिए, to dash IT training, IT training को डैश करने के लिए। आईटी ट्रेनिंग को अफर्म, अफर्म करना क्या होता है, कंफर्म करना, अपनी बात को बहुत अच्छे से बताना। अटेन करना क्या होता है, गेन करना, पाना, गेट करना, पाना, राइट। इम्पार्ट करना यानी बांटना, शेयर करना, नॉलेज वगैरह शेयर किया जाता है। अट्रीब्यूट करना, क्वालिटी बताना, ठीक है, क्वालिफाई करना, राइट, क्वालिटी बताना। तो अब आईटी ट्रेनिंग देना है दो सौ, दो लाख, कितना है, 52.5 लाख पर्सन्स को आईटी ट्रेनिंग देने के लिए। तो अब इसमें आईटी ट्रेनिंग देना, ये तो पाना हो गया, लेना, अफर्म यानी कंफर्म करना, अट्रीब्यूट क्वालिटी बताना तो नहीं होगा। इम्पार्ट किस लिए बनाया गया है इन दोनों को, शेयर करने के लिए, to share IT training to 52.5 lakh people persons.
Including anganwadi and ASHA workers, जिसमें आंगनवाड़ी लोग भी होंगे, आशा वर्कर्स भी होंगे एंड ऑथोराइज राशन डीलर्स भी होंगे, राइट, जिसमें ये सब कुछ होंगे। In all the states oblique UT, union territories, जिसमें सारे स्टेट, सारे यूनियन टेरिटरीज के सारे राशन डीलर्स, सारे आंगनवाड़ी वर्कर्स, सारे आशा वर्कर्स होंगे। डैश द कंट्री, कंट्री में, तो पूरी कंट्री के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑल ओवर द कंट्री, पूरी कंट्री। अमंग बिटवीन, बीच में होता है, दो के लिए या दो से ज्यादा के लिए। विद इन के अंदर अंदर नहीं होगा, तो हमारे अंदर अंदर था पिछले वाले में, वहां हमने यूज किया था। अक्रॉस, ऑल ओवर या अक्रॉस का मतलब होता है पूरा, पूरी जगह पर, तो ऑल ओवर द कंट्री या ऑल अक्रॉस द कंट्री या ऑल ओवर द कंट्री, इस तरीके से, या सिंपल अक्रॉस द कंट्री भी हो सकता है। तो across the country, so that, जिससे कि द नॉन आईटी लिटरेट, जो नॉन आईटी, जो आईटी का नहीं है, है ना, जो नॉन आईटी लिटरेट है citizens, they are dash to become IT literate, वो भी आईटी लिटरेट बन जाए। थ्री पे चलते हैं, तो जिससे क्या होगा, उन्होंने ये सोचा है कि भाई ये एनडीएलएम जो है ये स्कीम लॉन्च क्यों करी गई, बनाई क्यों गई है, ताकि कि वो ट्रेनिंग साक्षर, वो ट्रेनिंग दे सके, हम नॉन आईटी लोगों को आईटी की ट्रेनिंग दे सके। Citizens are dash trained to become, included to become, made to become, ordered to become. अगर हमने अभी तक पढ़ लिया तो ये बहुत सिंपल है कि we are talking about the training of, training of this, है ना, आईटी लिटरेशन की, आईटी की ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो दे आर ट्रेंड ही हो जाएगा कि वो यहाँ पर ट्रेंड होंगे, वो ट्रेंड होके बन जाएंगे आईटी लिटरेट, आईटी की ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो मेड और ऑर्डर्ड और इंक्लूडेड यहाँ पर नहीं होगा। आराम से करने लायक ये इजी है। अगर अभी तक हमने बहुत ध्यान से पढ़ा था तो we are talking about training, इसलिए ट्रेंड होगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट पे।
इस वाले पे स्क्रीन टाइम। अच्छा ये तो हमने शायद कल ही कर लिया था ना। अच्छा ये मॉक टेस्ट वाला स्क्रीन टाइम है, तो ये तो हमने कल किया था, कल मॉक टेस्ट में हमने यही वाला किया था। तो ये आपका टेस्ट है, ये cloze test आपका टेस्ट है। इसमें आपके वन टू थ्री फोर फाइव ये आपको ऐसे करके आपको करने हैं, ठीक है, करके आप मुझे आंसर बताएंगे, क्योंकि एक आपके आप, अपने आप। ये फर्स्ट है, स्लाइड आपके सामने है फर्स्ट के लिए। सेकंड मैं आपको दिखा रही हूँ, सेकंड आप पढ़ोगे आराम से, बाद में भी रोक के भी आप इसको पढ़ सकते हो, तो रोक के आप इसको पढ़ना और अपने आप से आंसर मुझे बताना। सेकंड, ये थर्ड है, पूरा पढ़ोगे और फिर आप मुझे आंसर बताओगे। ये थर्ड है, है ना, पूरा पढ़िएगा, आंसर करिएगा कमेंट सेक्शन में, क्योंकि cloze test दे रही हूँ मैं पूरा का पूरा। ये बहुत हार्ड टास्क है, राइट, बहुत हार्ड टास्क है, क्योंकि ऐसा नहीं दिया जाता है, पर मैं क्यों दे रही हूँ, क्योंकि इससे आपकी प्रैक्टिस होगी। थर्ड हो गया, ये हो गया फोर्थ, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी, और practice makes only you perfect, और आपको परफेक्ट बनना ही बनना है। फोर्थ हो गया, and the last is five. सिर्फ क्वेश्चन बदल रहे हैं, स्क्रीन तो क्वेश्चन तो वही है, ठीक है, फाइव के फाइव। तो यहाँ पर मैं वेट करूंगी आपके आंसर्स का, जो आप मुझे भेजेंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप आंसर करेंगे। कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो आप मुझे बताएं, कंफ्यूजन हो तो आप मुझसे शेयर करें। इसी के साथ आज के सेशन को यहाँ पे खत्म कर रहे हैं, ठीक है। फिर भी मैं ये कहूँगी, दो सेशंस और लिए हैं cloze test के, नहीं देखा है तो वो देखिए। यूट्यूब पे जितने भी सेशंस आ रहे हैं सब प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छे हैं, तो do not miss it. नौ बजे हमारी क्लास का टाइम है, फिर से कल रात को नौ बजे मिलेंगे। तब तक के लिए take care, thank you so much guys.